Good morning everyone. Date है आज की 02 December 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला जो आर्टिकल है, ये आर्टिकल दे रखा है, ये अदानी के बारे में, अदानी ने कैसे फ्रॉड किया उन सब चीज़ों के बारे में। हमारे एग्जाम में काम का नहीं है क्योंकि इसमें पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा डिस्कस की हुई है, तो हमारे एग्जाम में ये काम का है नहीं। दूसरा जो आर्टिकल है, ये संविधान को 75 साल पूरे हो चुके हैं, हमारे संविधान को अपनाए हुए 75 साल पूरे हो चुके हैं। 26 नवंबर को संविधान दिवस यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल डे को सेलिब्रेट किया गया, तो इससे संबंधित काफ़ी ज़्यादा आर्टिकल आए हैं, वो संविधान से संबंधित आए हैं। तो इन सभी आर्टिकल को देखेंगे। ये आर्टिकल है जो प्री मेंस दोनों में हमारे काम आ सकते हैं। तो चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं। यहाँ पे जो बात की गई है वो अंबेडकर जी के कोट के बारे में बात की है। अंबेडकर जी ने कहा जो संविधान है ना हमारा, वो सेक्युलर होना चाहिए, स्पिरिट से भी सेक्युलर होना चाहिए, आत्मा से भी, और ले-, लेखक से मतलब लिखा हुआ भी सेक्युलर होना चाहिए। आत्मा से और लिखा हुआ दोनों प्रकार से संविधान है वो सेक्युलर होना चाहिए। ये इनके कोर्ट से शुरुआत की गई है। बात करें संविधान निर्माण की, तो देखो संविधान निर्माण की शुरुआत कब से हुई थी? 1934 में एम एन रॉय जी के द्वारा संविधान को बनाने की मांग रखी गई थी सर्वप्रथम। उसके बाद में धीरे धीरे मांग चलती रही संविधान बनाने के लिए। 1946 में कैबिनेट मिशन आया, उन्होंने क्या करवाई? वोटिंग करवाई। किसके लिए? संविधान सभा बनाने के लिए वोटिंग करवाई। तो ये वोटिंग के बाद में 6 दिसंबर 1946 को पहली बार संविधान सभा की बैठक की गई, मतलब मांग रखी गई संविधान सभा होगी। और उसके बाद में 9 दिसंबर 1946 को इनकी पहली बैठक, बैठक हुई। पहली बैठक में अध्यक्ष कौन बने थे? ये अस्थायी तौर पर एक अध्यक्ष बने थे। अस्थायी तौर पर क्यों, टेम्परेरी अध्यक्ष क्यों बने थे? क्योंकि उस टाइम कोई अध्यक्ष था नहीं, तो जो भी वरिष्ठ व्यक्ति थे ना उनको अध्यक्ष बनाया जाए, ऐसी प्रथा थी। तो कौन अध्यक्ष बने? सच्चिदानंद सिन्हा है। सच्चिदानंद सिन्हा, उनको अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया। कब? 9 दिसंबर को, जब इनकी पहली बैठक हुई थी। बाद में 11 दिसंबर 1946 को स्थायी बैठक हुई और इसमें स्थायी तौर पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को अध्यक्ष बनाया गया था। अस्थायी कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा। 9 दिसंबर को पहली बैठक हुई थी, 11 दिसंबर को दूसरी बैठक हुई और राजेंद्र प्रसाद जी को पहला इलेक्टेड प्रेसिडेंट घोषित कर दिया गया था। फिर उसके बाद में 13 दिसंबर को बैठक हुई। 13 दिसंबर को जो नेहरू जी का प्रस्ताव था ना, उसको एक्सेप्ट कर लिया गया था। 13 दिसंबर को नेहरू जी ने उद्देश्य प्रस्ताव रखा और इसको उद्देश्य प्रस्ताव को बाद में एक्सेप्ट कर लिया जाता है इस प्रकार से। फिर 29 अगस्त 1947 को ड्राफ्टिंग कमेटी की मीटिंग हुई और ड्राफ्टिंग कमेटी का अध्यक्ष किसे बनाया गया? बी आर अंबेडकर जी को ड्राफ्टिंग कमेटी का अध्यक्ष घोषित कर दिया गया था। ये कब हुआ था? ये 1947 को, 29 अगस्त 1947 को। यहाँ पे पहले तीन सौ उन्यासी मेंबर थे, थ्री एट नाइन मेंबर थे। बाद में क्या तो पाकिस्तान अलग हो जाता है। पाकिस्तान के विभाजन के बाद मेंबर कितने रह जाते? दो सौ निन्यानवे, टू नाइन नाइन मेंबर रह जाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के जो मेंबर थे वो अलग हो जाते हैं। ये इस प्रकार से मेंबर का डिफरेंस हो जाता है। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस को, चार नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को ड्राफ्टिंग कमेटी द्वारा ड्राफ्ट को सबमिट किया जाता है और छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास, ये डेट याद रखना, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास को संविधान सभा द्वारा संविधान को अडॉप्ट कर लिया जाता है, एक्सेप्ट कर लिया जाता है। अभी यहाँ पे लागू नहीं किया जा रहा है, लागू अलग है, अडॉप्ट अलग है, ठीक है। तो अडॉप्ट में क्या था? अडॉप्ट में था कि संविधान सभा द्वारा इस संविधान को स्वीकार कर दिया गया। इसके कुछ भाग तो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास को, उन्नीस सौ उनपचास को लागू कर दिए थे। छब्बीस नवंबर वाले दिन कुछ भाग तो है लागू कर दिए थे, रेस्ट जो बचे हुए इंपॉर्टेंट भाग थे वो चौबीस, छब्बीस जनवरी, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया था। लास्ट जो प्रोविजन थे वो छब्बीस जनवरी को, लेकिन कुछ कुछ प्रोविजन, प्रोविजन थे वो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास को वो लागू कर दिए थे और अडॉप्ट है वो छब्बीस जनवरी। देखो दो क्वेश्चन बन सकते, एक अडॉप्ट कब किया गया था, तो अडॉप्ट किया था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनपचास, और लागू कब किया गया था, इम्प्लीमेंट, तो इम्प्लीमेंट किया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो दो, दो डेट है, वो दो अलग अलग डेट है, इनको याद रखना। और संविधान डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो छब्बीस नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि इसी दिन इसको एक्सेप्ट किया गया था। तो ये पूरा संविधान का मैकेनिज्म था। टाइम कितना लगा था, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का टाइम लगा था। कई सारे इसमें अमेंडमेंट किए गए थे, फिर ये सारी प्रोसेस चले थी संविधान के निर्माण के दौरान। यहाँ पे ये सारी बातें लिखी गई। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास उनपचास को संविधान द्वारा, संविधान सभा द्वारा औपचारिक रूप से भारत के संविधान को अपनाया गया और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को इसे लागू कर दिया गया। सेलिब्रेट कब किया जाता है संविधान दिवस? सभी संविधान दिवस है वो हर वर्ष छब्बीस नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। कब से? दो हज़ार पंद्रह से। दो हज़ार पंद्रह से क्यों? क्योंकि सामाजिक और न्याय मंत्रालय है, ठीक है, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री है, उनके द्वारा दो हज़ार पंद्रह से इसको लागू किया गया था कि छब्बीस नवंबर के दिन हर वर्ष संविधान दिवस मनाया जाएगा। इसकी शुरुआत कब से हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी दो हज़ार पंद्रह से। कौन सी मिनिस्ट्री ने इसकी शुरुआत की थी? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय है, इसके द्वारा शुरुआत की गई थी। तो मिनिस्ट्री का नाम याद रखना, सामाजिक न्याय और अधिकारी मंत्रालय। कब से? दो हज़ार पंद्रह से। कौन से दिवस? छब्बीस नवंबर को दिवस। क्या मनाया जाएगा? कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा। तो ये डेट सारी आप याद रखना। उन्नीस सौ चौंतीस में एम एन रॉय के द्वारा वो रखी गई थी मांग। फिर छब्बीस उन्नीस सौ छियालीस को कैबिनेट योजना के द्वारा इसे गठन किया गया। इसके लिए चुनाव हुए थे, चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से हुए थे, सभी लोगों ने इसमें भाग नहीं लिया गया था, कुछ लोग पढ़े लिखे लोग वगैरह थे वही शामिल थे। प्रारूप समिति, ड्राफ्टिंग कमेटी, ठीक है, ड्राफ्टिंग कमेटी में कौन था?
ड्राफ्टिंग कमेटी में सात मेंबर थे। कौन कौन थे? ये थे Alladi Krishna Swami Ayyar, Gopal Swami B R Ambedkar, K M Munshi, Mohammad Saadulla, B L Mitra, D P Khaitan. ये मेंबर शामिल थे किसमें? प्रारूप समिति में। कितने मेंबर थे? सात मेंबर शामिल थे। बेसिक डिटेल है, सब आपको पता होगा। तीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इनकी पहली बैठक हुई थी। बी आर अंबेडकर जी को अध्यक्ष चुना गया। तो ये बेसिक बेसिक डिटेल है, सबको पता है। टाइम कितना लगा था? दो साल ग्यारह महीना अट्ठारह दिन का टाइम लगा था। और स्टार्टिंग में है ना, ये लिखा नहीं गया था, मतलब कोई टाइप नहीं किया गया था, कोई ऐसे मुद्रित नहीं किया था, हाथों से लिखा गया था। और जो हाथों से लिखा गया संविधान है वो अभी भी संविधान जो हमारे पार्लियामेंट है वहाँ पर इसको हीलियम के केस है उसमें रखा गया है। आगे इसकी फोटो भी देखेंगे किस प्रकार से रखा गया है। और किसने लिखा था? प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा लिखा गया था। इसकी जो पहली रच-, संरचना थी वो प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा लिखी गई थी। और जो ये है ना, मूल रूप से इंग्लिश में लिखाया गया था, बाद में इंग्लिश से हिंदी में इसका ट्रांसलेशन किया गया था। तो ऐसा कोई अगर क्वेश्चन बनता है, अगर कोई पूछे, लेकिन शर्म की बात भी दे सकते हो, हमारा संविधान है ना मूल रूप से लिखा इंग्लिश में गया है, बाद में हिंदी में उसका ट्रांसलेशन हुआ है। तो कितनी शर्म की बात है, हमारी मेन लैंग्वेज क्या है? हिंदी है, जबकि हमारा संविधान जिससे देश चलता है वो इंग्लिश में लिखा गया है। आप देख लो, मूल रूप से इंग्लिश में लिखा, हिंदी इसका ट्रांसलेशन है। और हम बात करते हैं यूपीएससी में हिंदी मीडियम वालों के साथ में भेदभाव क्यों होता है। ठीक है, आप देख लो क्यों होता है भेदभाव, समझ में आ ही जाएगा आपको भेदभाव का कारण। तो मूल रूप से भारत में संविधान अंग्रेजी और हिंदी में लिखा गया है, इंग्लिश में था और हिंदी का में उसका ट्रांसलेशन किया गया था। कहाँ कहाँ से इस विशेषता है? ब्रिटेन है, आयरलैंड है, जापान, दक्षिण अमेरिका, इन सब देशों से। इसलिए भारत को कहा जाता है भारत का संविधान है उदार का संविधान है, इन इन देशों से लिया गया। तो इन देशों के नाम आपको पता होना चाहिए और क्या क्या चीज़ें हैं वो भी आपने लक्ष्मीकांत में पढ़ी होगी। विशेषता वही है, विशेष का विश्व का सबसे लंबा लॉन्गेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है, लिखित कॉन्स्टिट्यूशन है, एकात्मक विशेषता है, मतलब संघ कैसा हमारा, हमारा जो फेडरल सिस्टम है ना वो केंद्र की ओर झुका हुआ है। यूएस में आप देखोगे तो स्टेट की ओर झुका हुआ है, लेकिन हमारा केंद्र की ओर झुका हुआ है। केंद्र है स्ट्रांग है, राज्य उससे ऐसे ऐसे जुड़े हुए हैं। और यूएस में कैसे केंद्र स्ट्रांग कम है, राज्य उससे ऐसे जुड़े हुए हैं, ये राज्य बहुत स्ट्रांग है वहाँ पे। तो हमारे एक संघ की ओर झुकाव वाला सिस्टम है, ठीक है, एकात्मक विशेषता वाला संघीय प्रणाली वाला संघ है, झुकाव संघ की ओर है। और संसद का कैसा स्वरूप है? सरकार का संसदीय स्वरूप है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, संसदीय स्वरूप है। राष्ट्रपति वो तो होता है राष्ट्राध्यक्ष, वो स्वरूप नहीं है हमारे देश का। प्रेम बिहारी ये है, बिहारी नारायण रायजादा, इन्होंने हाथ से लिखा है। दुनिया का सबसे बड़ा भारतीय संविधान मूल हाथ से लिखी गई है। मूल रूप से अंग्रेजी में था, हिंदी में उनका अनुवाद किया गया था।
संविधान की मूल जो अंग्रेजी कॉपी थी उनके अनुवाद ये किया था, इस प्रकार से ये मूल रूप से लिखा गया था, ठीक है। और ये रिटर्न डाउन किया गया है, फिर किस प्रकार से इसमें रखा गया है, ये जो है ना ये पार्लियामेंट में इस प्रकार से संविधान को सब जो हमारी बुक है ओरिजिनल उसको इस प्रकार से रखा गया है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट यहाँ पे दिए गए हैं, कितने अमेंडमेंट किए गए थे लेटेस्ट, ये सारे अमेंडमेंट के बारे में भी यहाँ पे लिखा हुआ है, एक बार आप नज़र मार सकते हो लेटेस्ट में कौन कौन से अमेंडमेंट हुए हैं, ठीक है, कितने इसमें अमेंडमेंट हुए हैं। पहली बैठक हम ऑलरेडी देख चुके हैं, कब साइन क्या होता है, ये इतनी इन्फॉर्मेशन काम की है नहीं, बड़ी बड़ी चीज़ें हम ऑलरेडी देख चुके हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो भी संविधान से संबंधित है कि हमारा जो संविधान है ना उसके निर्माण में महिलाओं की बहुत अच्छी भूमिका थी, बट महिलाओं की भूमिका को रिकॉग्नाइज नहीं किया गया, इनको मान्यता नहीं दी गई है। तो इनकी मान्यता देने के लिए इससे संबंधित ये पूरा आर्टिकल लिखा गया। तो ये मेंस में काम का है कि अभी फेमिनिज्म काफ़ी ट्रेंडिंग टॉपिक है, फेमिनिज्म क्या होता है, फेक फेमिनिज्म क्या होता है, क्या प्रभाव है, तो वहाँ पे उससे संबंधित कुछ भी आए ना महिलाओं से संबंधित, तो वे भी आप लिख सकते हो कि महिलाओं की एक तो देश की आज़ादी में, संविधान निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, लेकिन आज कितनी महिला हों जिनको आप हम जानते हैं कि जिन्होंने आज़ादी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, आप दो चार नाम ही ले सकते हो, उससे ज़्यादा आपको नाम भी याद नहीं होंगे। तो इनसे संबंधित अगर कोई क्वेश्चन बनता है या कहीं लिखना हो तो आप इस प्रकार की एग्जाम्पल दे सकते हो, तो आपका जो आंसर है वो अच्छा लगेगा। तो क्यों न्यूज़ में है? न्यूज़ में इसलिए है कि संवैधानिक इतिहास में लैंगिक आख्यान क्या है, gender narrative in constitutional history. तो भारतीय संविधान के निर्माण में महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका देखी गई है, बट उनको अनदेखा किया गया है। भूमिका तो महिलाओं की बहुत ज़्यादा थी, लेकिन उनको अनदेखा किया रखा गया है। जैसे हम कहते हैं संविधान निर्माता, फाउंडिंग फादर, ऐसे हम कहते हैं ना फाउंडिंग फादर है फादर, लेकिन कहीं भी आपने नहीं सुना होगा फाउंडिंग मदर्स, ये कहीं नहीं सुना होगा आपने, ये नाम आपने फाउंडिंग मदर्स कहीं नहीं सुना होगा, फाउंडिंग फादर सुना होगा, फाउंडिंग मदर कहीं नहीं सुना होगा, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ी विडंबना की बात है कि महिलाओं का कहीं पे भी जिक्र नहीं होता है। बात करें संस्थापक महिलाओं की भूमिका के बारे में, तो अमृत कौर है, हंसल, ये आप एग्जाम्पल याद रखना इनका, ये कहीं लिखने में काम आएंगे। तो अमृत कौर, हंसा मेहता है, बेगम एजाज रसूल है, ये जो महिला थी ना, इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इन्होंने समानता, धर्मनिरपेक्ष है, सामाजिक न्याय, इन सभी के प्रावधानों को तैयार करने में, इनको तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। साथ ही साथ में इन्होंने पितृसत्ता वाली जो हमारी सोच है उनके प्रति भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इन्होंने बी आर अंबेडकर का भरपूर सहयोग किया था। इन्होंने सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों में महिलाओं की समानता को संबोधित करने के लिए मौलिक अधिकारों की वकालत की। इन्होंने कहा कि फंडामेंटल राइट होना जरूरी है जिससे महिलाओं को भी बढ़ावा मिलेगा। तो सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों में महिलाओं को समानता के बारे में इन्होंने बात की थी। साथ ही साथ में इन्होंने यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी के बारे में बात करी थी। इनका कहना था कि यूसीसी को यूनिफॉर्म सिविल कोड को फंडामेंटल राइट घोषित कर देना चाहिए, लेकिन बाद में ये बात नहीं बनी। तो ये भी directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व भी घोषित किया गया है ना समान नागरिक संहिता को। अभी समान नागरिक संहिता किस में आता है? यूनिफॉर्म सिविल कोड के अंदर, सॉरी यूनिफॉर्म सिविल कोड किस में आता है? ये डीपीएसपी के अंतर्गत आता है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है। और तो वो भी इनके प्रयासों से ही आया था। ये हंसा मेहता, अमृत कौर है, इनके प्रयासों से ही इनको डीपीएसपी में शामिल किया गया था, नहीं तो इनका कोई वर्चस्व ही नहीं था। तो ये इनके ही प्रयासों से शामिल किया गया था। फिर इन्होंने धर्मनिरपेक्षता पर फोकस किया था। जैसे बेगम एजाज रसूल थे ना, इन्होंने संविधान के आधारशिला में धर्मनिरपेक्षता की नींव रखी कि धर्मनिरपेक्ष है वो देश होना चाहिए। इन्होंने धर्म की स्वतंत्रता के बारे में बात की थी। इन्होंने कहा था कि महिलाओं की समानता का उल्लंघन नहीं हो, इसलिए आप फंडामेंटल राइट में दे दो कि धार्मिक स्वतंत्रता की आज़ादी दे दो, और इसे धर्म की जो स्वतंत्रता है उस पर इस प्रकार से मैनेज किया जाए जहाँ पर महिलाओं की जो आज़ादी है उसका उल्लंघन न हो, उनके खिलाफ काम न हो, ये भी बात की गई थी। साथ ही साथ में अमृत कौर ने धर्म के नाम को उचित ठहरा जाए कुछ प्रथा जैसे बाल विवाह है, सती प्रथा है, पर्दा प्रथा है, इनका भी इन्होंने विरोध किया था। ये सारे एग्जाम्पल आप लिख सकते हो अगर कोई क्वेश्चन आए ना, कौन कौन से अमृत कौर है महिला, जैसे बेगम का नाम सुना था हमने ऊपर, तो इनका नाम आप लिख सकते हो एग्जाम्पल देखिए। तो आपका एग्जाम्पल में क्या आप कुछ फैक्ट भी ऐड करते हो ना आपका आंसर राइटिंग में, तो आपका काफ़ी आंसर अच्छा लगता है। आप डायरेक्ट एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से आंसर लिखोगे ना, नहीं तो ऐसे लिखते गए लाइन लाइन कि महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका होनी चाहिए, संविधान में महिलाओं ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, बट क्या भूमिका निभाई थी वही तो लिखो ना। तो ऐसे लिख सकते हो, अमृत कौर ने उचित भूमिका निभाई, इन्होंने सती प्रथा है, इन्होंने बाल विवाह है, इन्होंने पर्दा प्रथा को हटाने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, इसका विरोध भी किया। तो ये नाम आते ही और ये जो एग्जाम्पल आएंगे ना, ये नंबर दिलाते हैं। तो ये चीज़ें माइंड में रखना। फिर कुछ चुनौतियाँ भी सामने आई थी इनके सामने। क्या चुनौती आई थी? एक तो है ना उस टाइम में पूरा समाज था वो पितृसत्तात्मक था, पेट्रियार्किकल सोसाइटी थी, तो इनका विरोध काफ़ी देखने को मिला, बड़े लेवल पर इनका विरोध देखने को मिला था। इनको कुछ समझौते भी करने, करने पड़े थे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग थे उसमें। संविधान सभा में है ज़्यादातर जो पुरुष प्रधान था, मतलब ज़्यादातर आपको आज मैन ही देखने को मिला, वीमन बहुत कम देखने को मिलेगी। तो इनका जो आपस में लोगों को इनको दबाव झेलने को मिला था, तो समाज में भी देखने को मिला, संविधान सभा के अंदर भी इनको दबाव देखने को मिला था, इसलिए इनका प्रतिनिधित्व नहीं हो पाया था। धार्मिक स्वतंत्रता है उसको लैंगिक समानता से ऊपर प्राथमिकता दी गई थी, ये भी एक चुनौती देखने को मिली थी। संविधान के बाद में क्या संघर्ष देखने को मिला था, तो अभी एक रिपोर्ट आई थी 1974 की रिपोर्ट थी, समानता की और रिपोर्ट, उसमें देखा गया कि जो संविधान में गारंटी दी गई थी उसके बावजूद भी इनको वो नहीं है समानता मिली है जिनके ये हकदार है, जिनके लिए बातें की गई थी हमारे संविधान में बातें की गई सबको समानता मिलेगी, महिलाओं के लिए प्रयास किया जाएगा, बट वो सब बातें ही रहेगी, इनको हकीकत में इतना मिला नहीं है।
आप आरक्षण के बारे में बात करो तो महिला को पार्लियामेंट में आरक्षण नहीं मिला है, ठीक है, विधानसभा में आरक्षण नहीं मिला है। तो ये चीज़ें है ना वहाँ पे उजागर की गई थी इस रिपोर्ट में। तो ये सारी चीज़ें बात की गई थी इस रिपोर्ट के अंतर्गत कि एक्चुअल में कोई कहा बहुत गया है लेकिन वो मिला नहीं है, डिलीवर नहीं किया गया है। वे फॉरवर्ड के बारे में बात करें तो महिलाओं के योगदान को स्वीकार करना होगा, नारीवाद जो संविधानवाद है उनको मजबूत करने की आवश्यकता है, इनको रिप्रेजेंटेशन यानी कि प्रतिनिधित्व देने की आवश्यकता है, इनको जो है सुधार करने की आवश्यकता है। जैसे कि इनको आरक्षण के बारे में बात करें तो इनको पार्लियामेंट में आरक्षण देने की आवश्यकता है, विधानसभा में इनको आरक्षण देने की आवश्यकता है, गवर्नमेंट जॉब में भी इनको आरक्षण देने की आवश्यकता है, ताकि एक लेवल प्लेइंग फील्ड के बारे में बात की जाती है, एक इक्वल लाइन में इनको लाया जाए तो वो बात है। जन जागरूकता की आवश्यकता है। तो ये सब चीज़ें आप वे फॉरवर्ड में लिख सकते हो तो आपका, आपका, आपका जो आंसर है काफ़ी अच्छा हो सकता है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है ये भी संविधान से संबंधित है। संविधान को 75 साल पूरे हो गए हैं तो क्या क्या उपलब्धियां हैं इस दौरान की, क्या क्या चैलेंज देखने को मिलते हैं। अम्बेड बी आर अंबेडकर जी है ना, उन्होंने क्या आशा की थी संविधान से, लेकिन अभी क्या चीज़ें वो मिल रही है, इन सब के बारे में ये आर्टिकल दिया गया है। तो बात करते हैं, हमने संविधान की 75वीं वर्षगांठ मनाई अभी, इसको 75वीं वर्षगांठ उसे सेलिब्रेट किया गया है 26 नवंबर 2024 को। इसे संविधान सभा के 75 वर्ष पूरे हो गए तो इसको मनाया गया था। इस दौरान संयुक्त बैठक भी रखी गई थी, विचार विमर्श भी किए गए थे, ये सारी चीज़ें की गई थी। अब फोकस करते हैं अंबेडकर जी के विचार क्या थे और वो सफल हुए कि नहीं हुए। अंबेडकर जी का मानना था संविधान की सफलता किस पर डिपेंड करेगी, इसके लागू करने वाले जो लोग इसको लागू करेंगे उनकी ईमानदारी पर लागू करेगी। तो यानी कि हमारी जो संसद है ना पार्लियामेंट, उन पर लागू करेगा कि संविधान, संविधान है वो किस प्रकार से काम कर रहा है। तो उन लोगों की मतलब जो भी हमारे मिनिस्टर है, प्रधानमंत्री है और भी जो नेता है, उनकी ईमानदारी पर निर्भर करता है कि हमारा संविधान कितना सफल होगा। बट आज क्या देखने को मिलता है, राजनीतिक समानता है वो सामाजिक आर्थिक असमानता के बीच प्रकाश डाल देता है। मतलब राजनीतिक समानता की बात करते हैं हम, सामाजिक और आर्थिक समानता की बात नहीं करते, वहाँ पर आज भी असमानता देखी गई है। तो ये बात की गई है। पिचहत्तरवा है, अडॉप्शन किया गया है, उसको 75 साल पूरे हो गए। ये इंग्लिश में दे रखा है, देख लो, बहुत ईजी सा टर्म है, कुछ खास है नहीं यहाँ पे, ठीक है। बात करें कि अंबेडकर जी की चिंताएं क्या क्या है, आज के टाइम में क्या क्या चिंता देखने को मिलती है जो अंबेडकर जी की विजन से मैच नहीं करती है। तो पहली समानता का अभाव है। राजनीतिक समानता तो फिर भी देखने को मिलती है, बट सामाजिक और आर्थिक असमानता आज भी बनी हुई है। समाज में आप भी देखोगे तो जातिगत भेदभाव आपको आपको देखने को मिलता है। आज भी आपको जातिवाद, जातिगत भेदभाव, छुआछूत ये सब देखने को मिलते हैं। राजनीति लोकतंत्र से परे सामाजिक लोकतंत्र की आवश्यकता है। राजनीति में तो लोकतंत्र आपको देखने को मिल सकता है, किसी भी जाति का है वो आगे बढ़ गया, लेकिन ऐसा नहीं है। माना कि ये दोनों जातियाँ हैं, यहाँ के दस लोग आगे बढ़े हैं तो यहाँ का एक आदमी आगे बढ़ा है। तो राजनीति में लगेगा कि नहीं इसको भी मिला है। राजनीति आप ऊपर से देखोगे कि भाई हाँ इसको भी आरक्षण मिला है, ये भी आगे बढ़ रहे हैं, बट हकीकत में इसका एक ही व्यक्ति आगे बढ़ा है और इसके दस व्यक्ति आगे बढ़े हैं। तो सामाजिक रूप से इक्वलिटी नहीं आई है। राजनीतिक लोकतंत्र तो देखने को मिला है, सामाजिक लोकतंत्र देखने को नहीं मिला है। भाईचारे की कमी है। आप देखोगे कि वोट बैंक की पॉलिसी चलती है, इस दौरान लोगों को जाति है, धर्म है, इस आधार पर बांटा गया है, जिससे क्या हुआ है कि भाईचारे में कमी देखी गई, फ्रेटर्निटी का अभाव देखा गया है। तो एब्सेंस ऑफ इक्वलिटी, यहाँ पे सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वलिटी है और पॉलिटिकल इक्वलिटी है, तो इन दोनों की कमी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर पॉलिटिकल डेमोक्रेसी तो है, बट जो सोशल डेमोक्रेसी है उसका अभाव है, तो इसकी आवश्यकता है। इसके साथ साथ ये बारे में बात की, लैक ऑफ फ्रेटर्निटी की बात की गई है, तो ब्रदरहुड का अभाव है और डिवीज़न किया गया है इनमें फ्रेटर्निटी में, रिलीजियस है, कास्ट बेस है, इनके आधार पे इनमें विभाजन किया गया है, तो जो कि हमारे समाज के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है, वो देश के लिए बहुत बड़ा एक खतरा बन गया है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं अचीवमेंट की, क्या क्या उपलब्धियां हमने की है। एक तो हमने अस्पृश्य अस्पृश्यता है उनका उन्मूलन किया गया है, जातिवत जो भी पिछड़े हैं ओबीसी उनके लिए सकारात्मक कार्रवाई यानी कि आरक्षण की व्यवस्था की है, राष्ट्रीय एकता मजबूत देखने को मिली है विभिन्न मंचों पर। जब जब आप देखोगे ना कारगिल युद्ध के टाइम में, अभी गलवान वैली संघर्ष हुआ था, अभी हमने पाकिस्तान में जाके एयर स्ट्राइक की थी, तो वहाँ पर पूरा देश एक हो गया था अभिनंदन के टाइम में भी। तो इस टाइम है राष्ट्रीय एकता है वो मजबूत देखने को मिली है। तो ऐसे आप एग्जाम्पल दे सकते हो कि आज के टाइम में राष्ट्रीय एकता तो मजबूत देखने को मिलती है, बट इसके सामने कुछ चैलेंजेस भी है। क्या है, सामाजिक आर्थिक वही असमानता बनी हुई है, जाति धर्म आधार पर जो भी भाईचारे को कमज़ोर किया जा रहा है। आरक्षण है ना, वैसे तो आरक्षण है लोगों को जो भी पिछड़े लोग हैं, ठीक है, जो सामाजिक रूप से आर्थिक रूप से पिछड़े हैं, उनको आगे लाने के लिए इसकी व्यवस्था की गई थी। बट आज है ना जो भी आरक्षण है उसके साथ में एक जाति अटैच कर दी गई है, उनको एक छोटी नज़र से देखा जाता है, उनको एक हीन नज़र से देखा जाता है। तो ये एक गलत संज्ञा जा रहा है कि आरक्षण को है वो जाति से मिक्स मिक्स कर दिया गया है, जिसको आरक्षण मिल रहा है तो एक अलग नज़रिए से देखा जा रहा है, तो ये एक गलत चीज़ देखने को मिल रही है। ठीक है, अब कुछ संवैधानिक चुनौतियाँ भी है, जैसे हमारी संवैधानिक संस्थाएं होती है ना, न्यायपालिका है, संसद है, उनकी ताकतें कमज़ोर होती जा रही है। तो अचीवमेंट क्या क्या है, अबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी है, अफर्मेटिव एक्शन लाइक रिजर्वेशन वगैरह है, फिर डेवलपमेंट स्ट्रॉन्ग ने, नेशनहुड देखने को मिला है, नेशन में यूनिटी देखने को मिली है। चैलेंजेस क्या है, सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वलिटी है, अभी भी है यहाँ पर, वोट बैंक के कारण है ना, कास्ट है, क्रीड है, लैंग्वेज है, इनमें बांट दिया गया है देश को। रिजर्वेशन को आज एक कास्ट से जोड़ दिया गया है। कॉन्स्टिट्यूशनल चैलेंज के बारे में बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशनल जो इंस्टीट्यूट लाइक पार्लियामेंट्री है, जुडिशरी है, ये है डिमिनिशिंग हो रहा है, इनका स्ट्रेंथ है वो कमज़ोर होती जा रही है, तो ये चैलेंज भी देखने को मिल रहा है। वे फॉरवर्ड के बारे में बात करें तो वे फॉरवर्ड क्या है, क्या लिख सकते हो? अंबेडकर जी के जो विजन था उनको पुनर्विचार करने की आवश्यकता है। राजनीतिक लोकतंत्र के साथ साथ में सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की आवश्यकता है। पॉलिटिकल जो हम डेमोक्रेसी के बारे में बात करते हैं उसके साथ में सोशल और इकोनॉमिकल डेमोक्रेसी की भी आवश्यकता है। समाज में भाईचारे को बढ़ाने की आवश्यकता है। समाज में अगर भाईचारा होगा और जो जातिवाद है उसका उन्मूलन होगा तभी समाज आगे बढ़ सकता है और एक दिशा में जाके काम कर सकता है। जो हमारी संस्था है उनको मजबूत करने की आवश्यकता है। हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूट है जिन पर पूरा देश का भरोसा है, पूरी आम जनता का भरोसा किस पर है? न्याय पर है, पार्लियामेंट पर है। तो अगर वो मजबूत होंगे तो लोगों का भरोसा बना रहेगा। तो हमारी न्यायपालिका, संसद जैसी जो संवैधानिक संस्था है उनकी स्वतंत्रता को मजबूत करने की आवश्यकता है, उनको और सुदृढ़ बनाने की आवश्यकता है। और जो सत्तावादी प्रवृत्तियाँ होती हैं उनको नष्ट करने के लिए लोकतंत्र, लोकतांत्रिक जो मूल्य होते हैं, लोकतांत्रिक जो मानदंड होते हैं उनको बनाए रखने की आवश्यकता है। साथ ही साथ में भाईचारे को बढ़ाने की आवश्यकता है, जाति आधारित जो भेदभाव उनको हटाने की आवश्यकता है, धर्म आधार पर जो लोगों में बांटा जाता है उनको रोकने की आवश्यकता है। वोट बैंक की जो पॉलिसी होती है जहाँ पर कास्ट है, रिलीजन का यूज़ किया जाता है, उसे भी रोकने की आवश्यकता है। तो ये सारी चीज़ें किया जा सकता है। Revisiting of Ambedkar vision, promote social and economic democracy along with political democracy. Political democracy के साथ में सोशल और इकोनॉमिकल डेमोक्रेसी को प्रमोट किया जाना चाहिए। साथ ही साथ में कास्ट के साथ में जो एलिगेंस होते हैं उसमें समाज में फ्रेटर्निटी को बढ़ाने की आवश्यकता है। स्ट्रेंथनिंग इंस्टीट्यूशन, जो हमारे इंस्टीट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूट है, उनको स्ट्रेंथन करने की आवश्यकता है। Reinforce independence constitutional body like parliament और जुडिशरी है, उनको स्ट्रेंथन करने की आवश्यकता है। उनकी जो इंडिपेंडेंस है उनको रिफॉर्म करने की आवश्यकता है। अपहोल्ड डेमोक्रेटिक नॉर्म, जो डेमोक्रेटिक नॉर्म है, मानदंड है, उनको अपहोल्ड करने की आवश्यकता है ताकि जो अथॉरिटेरियन टेंडेंसी है ना, जो सत्ता की ओर जाते हैं, जो सत्ता पाना चाहते हैं, उनको रोका जा सके। एडवांसिंग फ्रेटर्निटी, भाईचारे को बढ़ाने की आवश्यकता है। तो ये सारी चीज़ें आप वे फॉरवर्ड में लिख सकते हो। ठीक है जी, चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो mercury cancer causing pesticide found in, ये अक्रावती रिवर है, इसमें अक्रावती रिवर है, इसमें देखा गया, क्या देखा गया इसमें, इसमें जो मरकरी है वो और कैंसर, कैंसर कोजिंग जो पेस्टिसाइड है वो मिले हैं इस रिवर में। तो हम पहले कैंसर कोजिंग जो एजेंट्स हैं इनके बारे में बात करेंगे, फिर अक्रावती रिवर के बारे में बात करेंगे। तो चलते हैं हमारे आर्टिकल में। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि पेस्टिसाइड्स होते क्या हैं। पेस्टिसाइड क्या होते हैं? एक केमिकल होते हैं या बायोलॉजिकल सब्सटेंस होते हैं जो क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं या डिस्ट्रॉय करते हैं या कंट्रोल करते हैं। किनको? एग्रीकल्चर या नॉन एग्रीकल्चर इसमें यूज होता है और ये पेस्टिसाइड में रोकने का काम करते हैं। यानी कि ये कीटनाशक क्या होते हैं, ये रासायनिक भी हो सकते हैं और जैविक पदार्थ भी होते हैं। इनका मुख्य जो उद्देश्य क्या होते हैं तो कीटों से होने वाले नुकसान को रोकना, नष्ट करना या नियंत्रित करना। कीटों से जो नुकसान होता है उनको रोकने के लिए कीटनाशकों का पेस्टिसाइड का उपयोग होता है। जो ये पेस्टिसाइड्स होते हैं ना, उनको रोकना है, या इनको नष्ट करना है या इनको नहीं नियंत्रित करना है। इनका उपयोग कृषि में भी, एग्रीकल्चर में भी हो सकता है, नॉन एग्रीकल्चर गैर कृषि में भी हो सकता है। ये मानव स्वास्थ्य, पर्यावरण के लिए गंभीर चुनौतियाँ पैदा करते हैं, खास करके इनका लॉन्ग टर्म में यूज किया जाता है तब इसके नुकसान बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। क्या है? They also are pose to serious human health and environment health. इनका मिसयूज होता है, ओवर यूज होता है, तो इसमें कई सारे नुकसान देखने को मिलते हैं। यहाँ पे कुछ टाइप दे रखे हैं। पहले हैं इंसेक्टिसाइड्स, ठीक है, दूसरा है फंगिसाइड्स, तीसरा है हर्बिसाइड्स, चौथा है बायोपेस्टिसाइड्स, फिर अदर्स। इंसेक्टिसाइड्स में क्या होता है? इंसेक्टिसाइड्स यानी कीटनाशक। ये पौधों और कीटों को और पीड़कों को, पौधों को कीट, कीट यानी जो पेस्टिसाइड्स होते हैं वो, और पीड़क जिनसे नुकसान होता है, इन दोनों को बचाने के इसका उपयोग किया जाता है। फिर कवकनाशक फंगिसाइड्स, ये क्या करते हैं? फसल में कुछ इस प्रकार की जो फंगस होते हैं उनको रोकने के लिए इसका यूज किया जाता है। शाकनाशक क्या होते हैं? हर्बिसाइड्स, ये जो खरपतवार वगैरह होती है ना उनको मारते हैं। फिर जैव कीटनाशक क्या होते हैं? ये बायोलॉजिकल कीटनाशक पेस्टिसाइड्स होते हैं, बायोपेस्टिसाइड्स होते हैं। ये जैविक कीटनाशक होते हैं जो जानवर है, पौधे, बैक्टीरिया आदि से प्राप्त होते हैं और ये भी पेस्टिसाइड की तरह यूज किए जाते हैं। कुछ और भी होते हैं, नोमोसाइड्स होते हैं, रेडिनोसाइड्स होते हैं, ये अलग अलग प्रकार के होते हैं। तो इंसेक्टिसाइड्स कीटनाशक, ये केमिकल होते हैं, ये प्लांट्स को प्रोटेक्ट करते हैं कीटनाशकों से और पेस्ट से ये प्रोटेक्ट करते हैं। फंगिसाइड्स, हर्बिसाइड्स, बायोपेस्टिसाइड्स, तो इन सब के बारे में हम देख चुके हैं, ठीक है। अब बाद में बात करें तो कीटनाशक दो प्रकार के होते हैं। There are two type of pesticide can be classified in two types. पहला कौन सा? एक्यूट एंड शॉर्ट टाइम के लिए और क्रॉनिक एंड लॉन्ग टाइम के लिए। तो दो प्रकार के कीटनाशक होते हैं, एक्यूट यानी तीव्र, अल्पकालिक, तेज होते हैं लेकिन कुछ समय के लिए होते हैं, और जीर्ण, ठीक है, ये होते हैं दीर्घकाल लॉन्ग टाइम के लिए। तो तीव्र क्या होता है, तीव्र पेस्टिसाइड्स क्या होता है, ठीक है, तीव्र के बारे में बात करें, एक्यूट, एक्यूट पॉइजनिंग होता है ना, तो एक्यूट पॉइजनिंग होता है ये तब होता है जब बहुत, जो कोई व्यक्ति है कम समय में बड़ी मात्रा में कीटनाशक का सेवन करता है। एक होता है एक्यूट, ठीक है, एक्यूट में क्या होता है, एक्यूट में पॉइजनिंग होती है ना, वो कम समय में थोड़ी देर के लिए अगर आप उस कीटनाशक के, ठीक है, संपर्क में आओगे तो आपको वो सारी बीमारियां हो जाएगी। तो ये होता है एक्यूट पॉइजनिंग। थोड़ी समय के लिए भी अगर सांस के संपर्क में आ गए या किसी और वजह से आप उसके संपर्क में आ गए तो थोड़े समय में आपको डैमेज कर सकता है, तो वो तो तीव्र विषाक्तता होता है, ठीक है, तीव्र यानी अल्पता, अल्पकालिक होता है, तीव्र यानी एक्यूट। दूसरा होता है जीर्ण यानी लॉन्ग टाइम वाला, इसमें क्या होता है, लंबे समय तक अगर इसके आप संपर्क आओगे कीटनाशक के तो आपको नुकसान पहुंचा सकता है, ये होता है लॉन्ग टाइम वाला। तो एक्यूट होता है यानी शॉर्ट टाइम, क्रोनिक होता है लॉन्ग टाइम। तो इसको दो भाग में हमने विभाजित किया, पहला है एक्यूट, दूसरा है क्रोनिक। एक्यूट पॉइजनिंग क्या होता है, अगर इसके कुछ समय तक आपको इसके टच में आओगे, कैसे भी आ सकते हो, श्वसन के थ्रू आ जाते हो, या किसी भी टाइप के आते हैं, बस शॉर्ट टाइम के लिए, एक्यूट यानी शॉर्ट टाइम के लिए। शॉर्ट टाइम के लिए टच में आओगे तो नुकसान हो जाएगा। क्रोनिक यानी लॉन्ग टाइम के लिए कैसे भी आ सकते हो संपर्क में। लो डोज होता है इसका, लो डोज में अगर लॉन्ग टाइम में टच में आओगे तो ऑर्गन को डैमेज कर सकता है। अब कुछ पेस्टिसाइड को रिसेंटली बैन किया गया है। कौन कौन से को बैन किया गया है? तो 2023 में तीन कीटनाशकों को बैन किया गया है। इसमें कौन कौन से? मोनोक्रोटोफस है, फिर है डाइकोफोनोल, फिर है डीपो डीनोकैप और है मेथोमाइन। इन तीनों को, ये एक नाम है, ये तीनों के नाम आप याद रखना क्या क्या है। मोनोक्रोटोपास, फिर है डाइक्नोफोल, फिर है डीनोकैप, फिर है मेथोमाइल। तो ये नाम याद रखना इनकी, इन इनको बैन कर दिया गया है, ठीक है जी। अब भारत में कीटनाशकों को नियंत्रित कैसे किया जाता है, how to regulate pesticide in India, तो कैसे रेगुलेट किया जाता है, इसके लिए एक एक्ट है। पहला है पेस्टिसाइड एक्ट उन्नीस सौ अड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी का, सिक्सटी एट का पेस्टिसाइड एक्ट है। फिर पेस्टिसाइड रूल भी है उन्नीस सौ इकहत्तर के, उन्नीस सौ इकहत्तर में रूल बनाए गए पेस्टिसाइड्स के लिए, और पेस्टिसाइड्स के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में एक एक्ट भी है। फिर जो एक्ट है ना उन्नीस सौ अड़सठ का, कीटनाशक अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ, इसमें कीटनाशकों के पंजीकरण, निर्माण और बिक्री को कवर किया गया है। इसको किस प्रकार से रेगुलेट किया गया है, ठीक है, उसका निर्माण होगा तो किस प्रकार से मैन्युफैक्चर किया जाएगा, किस प्रकार से इसका रजिस्ट्रेशन होगा, किस प्रकार से बिक्री करेगा, सेल किया जाएगा, तो इन सारी चीज़ों को इस अधिनियम के तहत कवर किया गया है। ये जो अधिनियम है ना, वो किन के द्वारा लाया गया था, तो ये कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत एक विभाग है, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत विभाग जिसका नाम है कृषि किसान कल्याण विभाग, उनके द्वारा ये प्रशासित किया जाता है, इसे मैनेज किया जाता है। तो कौन कौन से रेगुलेट नियम है, इंसेक्टिसाइड एक्ट है, इंसेक्टिसाइड रूल है उन्नीस सौ इकहत्तर की, इंसेक्टिसाइड जो एक्ट है उन्नीस सौ अड़सठ की, ये रजिस्ट्रेशन, मैन्युफैक्चर और सेल करता है जो पेस्टिसाइड का होता है उन सबको ये रेगुलेट करता है। फिर इसे एडमिनिस्ट्रेट कौन करता है इस एक्ट को, department of agriculture and farmer welfare, ये कौन सी मिनिस्ट्री के हैं, एग्रीकल्चर फार्मर वेलफेयर के अंतर्गत आता है, जो इसको एडमिनिस्टर करने का काम करता है। तो ये आर्टिकल आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है अक्रावती रिवर है, हमने अक्रावती रिवर है, यहीं पे हमको मरकरी देखने को मिली थी। तो इस रिवर के बारे में बात करें तो ये कर्नाटक में, कर्नाटक की महत्वपूर्ण रिवर है, ठीक है, माउंटेन से निकलती है, कावेरी की एक सहायक नदी है। उद्गम कहाँ से होता है, ये जो चिक्काबलापुर जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर नंदी हिल है, वहाँ से होती है। तो नंदी हिल से इसका ओरिजिन होता है। कहाँ पर मिलती है ये, ये मिलती है कावेरी रिवर में जाके। अब ये जो कहाँ का, ये कुछ यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट दे रखे, इतनी इंपॉर्टेंट है नहीं, लेंथ कितनी है एक सौ नब्बे किलोमीटर, ये भी इंपॉर्टेंट है नहीं। बेंगलुरु जो सिटी है ना वो इसी के अंतर्गत आती है, मतलब जो इसका जो एरिया है ना उसी में बेंगलोर सिटी आती है। तो बेंगलुरु जो मोस्ट ऑफ जो वाटर है वो इसी अक्रावती रिवर से मिलता है। तो अक्रावती रिवर में बेंगलुरु को वाटर मिलता है, ये याद रखना, ठीक है। ऐतिहासिक स्रोत बेंगलोर है वो आसपास के क्षेत्रों में यहाँ पे पानी देती है।
इसकी जो ट्रिब्यूटरी सहायक नदियाँ कौन कौन सी है? कुमुदवती, स्वर्णमुखी और वृषभावती, ये इसकी सहायक नदियाँ हैं। कुमुदवती, स्वर्णमुखी और वृषभावती ये इसकी सहायक नदियाँ हैं। इसमें दो जलाशय भी है। कौन कौन से जलाशय यानी रिजर्वर, कौन कौन से रिजर्वर है? एक तो है रिजर्वर यहाँ पर बेंगलोर, ये हेसरघट्टा रिजर्वर है जो कि बेंगलोर में पानी प्रोवाइड करता है। और दूसरा कौन सा है? दूसरा है ये वाला थिप थिपगोडानहली, थिपगोडानहली हेसरघट्टा, थिपगोडानहली जो कि बेंगलोर को पानी प्रोवाइड करता है। और ये है थिपगोडानहली और जो हेसरघट्टा, हेसरघट्टा बेंगलोर को पानी प्रोवाइड करता है। और थिपगोडानहली है ये बेंगलुरु में पानी प्रोवाइड के उपलब्ध करता है। ये दोनों हैं बेंगलोर को पानी प्रोवाइड करते हैं। तो हेसरघट्टा, थिपगोडानहली, इनका नाम याद रखना। अक्रावती रिवर का नाम याद रखना। अक्रावती का ओरिजिन कहाँ से होता है ये याद रखना। इनकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी? कुमुदवती, स्वर्णमुखी, वृषभावती। तो ये नाम याद रखना। ये पूरा इस रिवर अक्रावती के बारे में था। नेक्स्ट आर्टिकल के बारे में चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो एआई से संबंधित है। क्या हुआ है, अभी एसोचैम की मीटिंग हुई थी और जो एसोचैम की मीटिंग हुई थी वहाँ पर जो हमारे यूनियन मिनिस्टर है जितेंद्र सिंह जी, इन्होंने एआई के बारे में बात किया था कि एआई का उपयोग किस प्रकार से किया जा सकता है। इसी दौरान एआई डेटा बैंक को लॉन्च किया गया है। तो हम देखेंगे एआई डेटा बैंक के बारे में देखेंगे। तो कब इसे लॉन्च किया गया था? इसे लॉन्च किया गया विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। एसोचैम की मीटिंग अभी हुई थी 2024 में, इस दौरान इसका अनावरण किया गया। इसका उद्देश्य क्या होगा? इसका ऑब्जेक्टिव है जो रिसर्चर्स है, शोध करता है, स्टार्टअप्स है, डेवलपर है, उनको उच्च गुण गुणवत्ता वाला डेटा प्रोवाइड करने के लिए इसका उसका बनाया गया है। मतलब जो रिसर्चर्स है, स्टार्टअप्स है, डेवलपर्स है, उनको उच्च गुणवत्ता वाला विविध डेटा सेट ये प्रोवाइड करेगा। कौन करेगा? कृत्रिम बुद्धा कृत्रिम बुद्धिमत्ता data bank, artificial intelligence data bank. तो ये है ना, ये इसका उद्देश्य है। साथ ही क्या करेगा? एआई समाधान को सक्षम करेगा, सैटेलाइट है, ड्रोन है, आईओटी, इनके रियल टाइम में एनालिटिक्स करेगा, इसके माध्यम से राष्ट्रीय सुरक्षा को भी बढ़ाएगा। तो इसे लॉन्च किया गया, यूनियन मिनिस्टर है साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री, उनके द्वारा लॉन्च किया गया है एसोचैम की मीटिंग द्वारा। पर्पज क्या है? High quality, provide high quality database for researchers, startups and developers. और क्या करेगा? ये करेगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो सॉल्यूशन उनको भी इनेबल करेगा और इनहेंस नेशनल सिक्योरिटी उनको इनहेंस करेगा। सैटेलाइट है, ड्रोन है, आईओटी, इन सब के माध्यम से इनका रियल टाइम में एनालिटिक्स करेगा, इसके माध्यम से नेशनल सिक्योरिटी को इनहेंस करने का ही काम करेगा। एप्लीकेशन हमने देख लिया, राष्ट्रीय सुरक्षा है, आपदा प्रबंधन है, सार्वजनिक वितरण सेवा है, उसमें क्षेत्रीय प्रभाव है, तो इन सब में ये इसका यूज किया जा सकता है। एप्लीकेशन नेशनल सिक्योरिटी करेगा, इसमें रियल टाइम में डेटा को सर्विलेंस करेगा, साइबर डिफेंस को बढ़ाएगा, फिर डिजास्टर मैनेजमेंट में भी काम आ सकता है, पब्लिक सर्विस में भी काम आ सकता है, सेक्टरल इम्पैक्ट जैसे गवर्नेंस है, हेल्थ केयर है, बिजनेस में, इसमें भी काम आ सकता है, एथिकल यूज में भी इसका काम आ सकता है, डेटा प्राइवेसी है, एल्गोरिदम है, इन सब में काम आ सकता है। विजन क्या है, एआई की ब्रिज के माध्यम से डिवाइड है, सिटीजन को एम्पावर करना है, इकोनॉमिक ग्रोथ है, उन सब में ये काम आ सकता है। तो नैतिक एल्गोरिदम के पूर्वाग्रह है उसको रोका सकता है, डेटा जो गोपनीयता है उनमें ये काम आ सकता है। विजन है, एआई है, सामाजिक विभाजन को मिटाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। ठीक है, महत्व वही देख लिया, राष्ट्रीय सुरक्षा को बढ़ाएगा ये, महत्वपूर्ण नवाचार को बढ़ावा देगा, स्वास्थ्य सेवा में काम आ सकता है, शिक्षा में ये काम आ सकता है, शिक्षा में नई नई चीज़ें सिखाने में ये काम आ सकता है, ठीक है, तो ये चीज़ें काम आ सकता है। इनहेंसिंग लर्निंग आउटकम है उनको बढ़ा सकता है एआई पावर से, फिर है हेल्थ केयर सेक्टर में भी कई जगह और भी काम आ सकता है। तो ये सारे इसके उपयोग है। ठीक है, तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेटाबेस से संबंधित था, किसने लॉन्च किया, कब लॉन्च किया, हम इसके बारे में देख चुके हैं। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के बारे में, इन्होंने है जो नेतन्याहू है, नेतन्याहू है कहाँ के है, इजराइल के प्राइम मिनिस्टर, इनके खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी किया है। तो इंटरनेशनल कोर्ट क्रिमिनल कोर्ट के बारे में देखेंगे। International criminal court, international criminal court को स्थापित किया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में, एक रोम संधि हुई थी, रोम कंसेंसस हुआ था, इसके माध्यम से 2002 में इसको स्थापित किया गया था। ठीक है, ये पहला एक प्रकार का जो कोर्ट है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, जो गंभीर अपराधों के लिए, गंभीर जो अंतर्राष्ट्रीय अपराध होता है उनके लिए व्यक्तिगत मुकदमा चलाता है। तो ये जो गंभीर, ठीक है, ये याद रखना, गंभीर अंतर्राष्ट्रीय अपराधों के लिए व्यक्तियों पर मुकदमा चलाता है, देशों पर नहीं, व्यक्तियों पर मुकदमा चलाता है। ठीक है, और अंतर्राष्ट्रीय स्थायी न्यायालय है, उन्नीस सौ अंठानवे में रोम संधि, उसके तहत 2002 में इसे स्थापित किया गया था। 124 देश है वो इस पे, इसमें साइन किया गया है, मतलब इसमें मेंबर कितने हैं, 124 देश है। हेडक्वार्टर कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर है द हेग, नीदरलैंड में। फर्स्ट इंटरनेशनल परमानेंट कोर्ट है तो prosecute individuals serious international crime करता है उसके खिलाफ। रोम स्टेच्यू हुआ था, उसके द्वारा उनसे उन 2000 में इसे स्थापित किया गया था। 124 कंट्रीज के मेंबर है। हेडक्वार्टर कहाँ है, हेग नीदरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, ओरिजिनल लैंग्वेज कौन कौन सी है, ऑफिशियल लैंग्वेज अंग्रेजी है, इंग्लिश है, फ्रेंच है, अरबी है, चीनी है, रूसी, स्पेनिश, ये ऑफिशियल लैंग्वेज है। एक सौ चौबीस इसके देश है, मेंबर है फिलीपींस तीन, और ये मलेशिया लेटेस्ट में इसके बने थे देश। कौन कौन से देश मेंबर नहीं है, इंडिया मेंबर नहीं है, इसराइल नहीं है, अमेरिका नहीं है, रूस नहीं, यूक्रेन नहीं, चीन नहीं। तो ये महत्वपूर्ण देश है, वो इसके मेंबर नहीं है। तो ये चीज़ देख लो कैसे काम करेगा, ये देश तो है ही नहीं इसके मेंबर, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, चार तो बहुत बड़े देश है वो भी शामिल नहीं, तो कर क्या लोगे आप। ठीक है, फंड कहाँ से मिलता है, स्वैच्छिक रूप से जो भी देश मेंबर है वही देते हैं। और जो इम्प्लीमेंट कैसे करता है अपने जो भी होता है नियम वगैरह, तो खुद की कोई पुलिस है नहीं, इनके जो मेंबर देश होते हैं वही इनकी हेल्प करते हैं। संरचना क्या होता है, अठारह जज होते हैं, नौ साल के लिए इनकी नियुक्ति होती है। नियुक्ति कौन करता है? इसके मेंबर देश होते हैं, उनके द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है। तो अठारह जज है, नौ साल के लिए उनकी नियुक्ति होती है। इनमें वकील भी होता है, उसका कार्य अपराधों की जांच करना है। इसमें ट्रस्ट भी बना हुआ है, इन सब प्रकार से ये काम करता है। ज्यूरिडिक्शन क्या है? चार ज्यूरिडिक्शन है। अपराध के दौरान भी अगर कानूनों का उल्लंघन करता है, ये ज्यूरिडिक्शन याद रखना। देखो, war crime, violence law during war, war के दौरान का जो वायलेंस करता है, ठीक है, क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, मानवता के खिलाफ कोई क्राइम करता है, जीनोसाइड करता है, और क्राइम ऑफ एग्रेशन, तो ये सारी चीज़ें करता है। मानवता के खिलाफ अपराध है, नरसंहार है, अपराध है, आक्रामकता के कारण अपराध है, इन सब के खिलाफ है ये जांच करता है। आईसीसी केवल रोम समिति पर लागू होती है, बाद में किए गए अपराध दो हज़ार दो से जो पहले किए गए अपराध इसमें शामिल नहीं है। रोम समिति कब हुई थी? दो हज़ार दो में हुई थी, उसके बाद के जो अपराध है उस पर पे ही लागू होता है। इसी की ये कमी भी है। लिमिटेशन क्या क्या है? खुद की इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी नहीं है, खुद के पास कोई पुलिस नहीं है, और फंड के लिए भी ये दूसरों पर निर्भर है, और ये जो मान कोई निर्णय वगैरह देती है तो उसको मानना न मानना देशों पर निर्भर करता है। कई देश इसको एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं, बड़े बड़े देश इसमें शामिल नहीं हैं। ये जो यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल है उस पर बहुत ज़्यादा निर्भर करती है। तो ये सारी चीज़ें इसमें कमी देखने को मिलती है। और पश्चिमी देश है वो इसकी यूज़ भी करते हैं गरीब देशों को दबाने के लिए, तो ये इसकी कुछ कमियां भी देखने को मिलती है। फिर ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, हमने देखा था इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है। इसकी इतनी दबदबा नहीं है, आईसीसी का इतना दबदबा नहीं है, आईसीजे का काफ़ी दबदबा है, क्योंकि आईसीजे है वो यूएन का एक ऑर्गन है, ठीक है। आईसीजे के बारे में बात करें, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बारे में बात करें, तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, ये है यूएन की एक स्पेशल ऑर्गन है, ठीक है। इसमें कितने मेंबर होते हैं? इसमें पंद्रह मेंबर होते हैं, जिनकी वोटिंग कौन करता है? यूएनएससी, यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल, और इनकी जनरल असेंबली होती है, उनके द्वारा किया जाता है इनके वोटिंग, ठीक है। और मैंडेट क्या होते हैं? ये सेटिंग लीगल डिस्प्यूट होता है उनके मामले में ये करता है, मतलब अपने निर्णय रखता है और देशों के खिलाफ भी सुनवाई कर सकता है, ठीक है। इनमें चैलेंज क्या है? इस, इसमें भी जो इन्फोर्समेंट है मैकेनिज्म सही नहीं है, कुछ चाइना जैसे देश है वो उनके निर्णय को मानते नहीं है, पॉलिटिकल बायस भी देखने को मिलता है, इनमें ब्यूरो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं ना, काफ़ी लेंदी है, लिमिटेड ज्यूरिडिक्शन होता है। महत्व क्या है? पीसफुल डिस्प्यूट को रेजुलेशन करते हैं, काफ़ी कॉम्प्लेक्स इश्यू को भी लीगल मतलब रिजॉल्व करने का काम करते हैं, ह्यूमन राइट वायलेशन को भी रिजॉल्व करने का काम करते हैं। तो कुछ अच्छे काम भी हैं इनके। वे फॉरवर्ड में स्ट्रेंथन करने की आवश्यकता है, जो इसमें हस्तक्षेप होता है देशों का, यूएस जैसे देशों का, उसको कम करने की आवश्यकता है, रिव्यू करने की आवश्यकता है, और यूएनएससी की जो भूमिका है उसको कम करने की आवश्यकता है। तो ये सारी चीज़ें इसमें की जा सकती है। इंडिया क्यों मेंबर नहीं है आईसीसी का? India international court of justice का तो मेंबर है, आईसीसी का मेंबर नहीं है। क्यों नहीं है?
क्योंकि दूसरे देशों का हस्तक्षेप ज़्यादा है, रूस है, चाइना है, इसके मेंबर न होते भी इस पर हस्तक्षेप डालते थे। यूएस का बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप है। यूएनएससी मतलब यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल है ना, वीटो वाली, उसका बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप देखने को मिलता है। तो भारत अपने संप्रभुता है, ठीक है, सोवरेनिटी उसके खिलाफ मानता है, इसलिए भारत इसका मेंबर नहीं है, यही कारण है, ठीक है। अब इन दोनों में डिफरेंस देख लो। स्थापना कब हुई थी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की, आई सी, सी आई जे की 1946 में, आई सी सी की 2000 में हुई थी। ये यूएन का स्पेशल ऑर्गन है, ये यूएसएल का ऑर्गन नहीं है, अलग से है, ठीक है। लोकेशन का हेग में है, दोनों की हेग में है। ये क्या करता है, ये दो पार्टी है, देश है, उनके बीच में करता है। ये इंडिविजुअल के मतलब मामलों को देखता है, ये पूरे देश के मामलों को, ये इंडिविजुअल मामलों को देखता है। ये क्या क्या सोवरेनिटी है, बाउंड्री है, मैरीटाइम बाउंड्री है, डिस्प्यूट है, ट्रेड है, नेचुरल रिसोर्सेज है, ह्यूमन राइट है, किसी भी मामले का कोई वायलेंस होता है उसमें ये देखता है। ये ओनली जीनोसाइड है, क्रिमिनल ह्यूमैनिटी है और क्राइम एग्रेशन होता है, मतलब क्राइम से रिलेटेड ज़्यादा देखता है, और ये किसी भी मामले को देख सकता है। फंड यूएन देता है, फंड देशों द्वारा दिया जाता है। तो ये पूरा आर्टिकल आईसीजे और आईसी, आईसीसी के बारे में था, ठीक है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो रेक जॉन्स के बारे में। रेक जॉन्स क्यों न्यूज़ में, रेक जानेस के बारे में क्यों न्यूज़ में, यहाँ पर वॉल्केनिक एक्टिविटी देखने को मिली है, तो इसके बारे में। ये क्या है, ये आइसलैंड का एक प्रायद्वीप है, आइसलैंड है ना, उसका एक पेनिनसुला है। कहाँ पर? ये दक्षिण पश्चिम आइसलैंड में स्थित है और यहाँ पर ज्वालामुखी वॉल्केनिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, इसी वजह से ये न्यूज़ में बना हुआ है। क्योंकि यहाँ पर यूरेशियन, माना कि ये यूरेशियन प्लेट है और ये है अमेरिकन प्लेट, इन दोनों के बीच में घर्षण होता है, जिसके कारण यहाँ पर वॉल्केनिक एक्टिविटी देखने को मिलती है। ये जो मध्य अटलांटिक दरार है ना, मिड ओशनिक रीज, वहाँ पर ये स्थित है, इसलिए यहाँ पर ये एक्टिविटी देखने को मिलती है। यहाँ पे लावा देखने को मिलता है, कई भूतापीय गतिविधियाँ देखने को मिलती है। तो ये सारी चीज़ों की वजह से रेक जॉन्स न्यूज़ में है। ये इसकी लोकेशन देख लो, ये रहा लोकल रेक जॉमिस, ये आइसलैंड है। तो ये इसके बारे में लोकेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है, बाकी इसके बारे में जानना जरूरी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो स्टेबल बर्निंग के बारे में। सैटेलाइट में अभी देखा गया है कि स्टेबल बर्निंग है वो हो रही है, जिसके कारण प्रदूषण भी बढ़ रहा है। बट अभी क्या हुआ है, जो इसकी रिपोर्ट आती है ना उसमें बताया कि स्टेबल बर्निंग कम हुई है, बट उसके बावजूद अगर रिपोर्ट में स्टेबल बर्निंग कम हुई है तो फिर भी प्रदूषण क्यों बढ़ रहा है, एयर पॉल्यूशन बढ़ क्यों रहा है, इससे संबंधित ये पूरा आर्टिकल है। तो क्या हुआ है, दीपावली के बाद में दिल्ली में वायु प्रदूषण में गुण-, जो गुणवत्ता है उसमें गिरावट देखने को मिली है। अभी ग्रेप फोर लगाया गया था और दिल्ली सुप्रीम कोर्ट ने कहीं हस्तक्षेप किए थे, इसके बावजूद भी वायु में गुणवत्ता गिरावट जारी है। इसमें पंजाब हरियाणा में जो पराली दहन किया जाता है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बट क्या हुआ है, किसान क्या करते हैं, एक और डेढ़ बजे के बीच में वो सैटेलाइट ये ट्रैक करता है कि पराली का जलाया जा रहा है नहीं जलाया जाता है। तो किसान है इसको अवॉइड करते हैं, एक और डेढ़ बजे के बीच में कोई पराली को नहीं जलाते, उसके बाद ही पराली जलाते हैं। इससे क्या होता है, इनको ट्रैक नहीं कर पाते हैं। अब ट्रैक नहीं किया जाएगा तो जुर्माना नहीं लगेगा। इस प्रकार से ये ट्रैकिंग सिस्टम से बच जाते हैं। तो नासा का एक उप-, उप-, उपग्रह है, नासा का एक सैटेलाइट है जिसका नाम एक्वा, इसके माध्यम से, और दूसरा है सुओमी एनपीपी, इन दोनों के माध्यम से एक और डेढ़ बजे के बीच में ट्रैक किया जाता है। तो किसान इस दौरान पराली जलाते नहीं है, तो नहीं जलाएंगे तो वो ट्रैक होंगे नहीं। और भी दक्षिण कोरिया का भी एक सैटेलाइट है, उसके द्वारा भी ट्रैक किया जाता है, बट किस, किसान है वो इससे बच जाते हैं और इसकी नज़र में आते नहीं हैं। फिर क्या है, डेटा में विसंगतियाँ देखने को मिल रही है कि जो सी ए क्यू एम है ये तो कह रही है कि पराली दहन में कमी देखने को मिली है, बट हकीकत में पराली दहन में वृद्धि देखने को मिली है, कमी देखने को नहीं मिली है। चौबीस से पंद्रह परसेंट है वो वृद्धि देखने को मिली है, जबकि सी ए क्यू एम कह रहा है कि छब्बीस परसेंट कमी देखने को मिली है। तो डेटा में विसंगतियाँ देखने को मिली है। सी ए क्यू एम की भूमिका के बारे में बात करें तो सी ए क्यू एम है इसको स्थापित किया गया था एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है, लेकिन ये अपनी भूमिका निभा नहीं पा रहा है। तो इसे वैधानिक संस्था बनाया गया था, इसे एक एक्ट के माध्यम से स्थापित किया गया था, बट ये अपनी भूमिका निभा ही नहीं पा रहा है। पराली जलाने के खिलाफ इसमें जो कार्रवाई की गई उसकी भी आलोचना की जा रही है, क्योंकि अपने है ना अलग अलग डेटा है और अपनी जिम्मेदारी से भागता हुआ बच रहा है, मतलब बचता हुआ भाग रहा है, इसलिए इसमें कई सारी इसकी आलोचना भी हो रही है। गवर्नमेंट ने भी बात करी है, गवर्नमेंट ने सेम सी ए क्यू एम का जो डेटा था उसको ही सपोर्ट किया है, बट ये डेटा है वो गलत है, इस प्रकार की बातें की जा रही है। भारतीय जो उपग्रह हैं इंडियन सैटेलाइट, उसके बारे में बात करें तो वो पर्याप्त है, जिसको सैटेलाइट है वो इसको मेजर नहीं कर पा रहे, क्योंकि भारत में है इंसेक्ट थ्री डी आर है वो है सटीक नहीं है, वो इसको ट्रैक नहीं कर पाता है। फिर हमारा जी सेट है वो भी ट्रैक करने में पर्याप्त नहीं है, क्योंकि उसका रेजुलेशन बहुत ज़्यादा कम है, इसके कारण इसको ट्रैक नहीं कर पा रहा है। ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, ठीक है। क्या किया जा सकता है? बेहतर निगरानी की आवश्यकता है, टेक्नोलॉजी को बढ़ाने की आवश्यकता है, ज़मीनी हकीकत है उसका पता होना चाहिए, ओरिजिनल डेटा की आवश्यकता है, किसानों को भी किसी भी प्रकार सब्सिडी है, टेक्नोलॉजी है, इनके माध्यम से समर्थन करने की आवश्यकता है ताकि वो रियल डेटा प्रदान करे और जो पराली जैसी दहन किया जाता है उसमें कमी देखने को मिले। ये ईरान के बारे में, ईरान का मैप देख लो आप। ईरान, ये तुर्कमेनिस्तान है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, पर्शियन गल्फ है, कैस्पियन सी है, अजरबैजान है, अर्मेनिया, टर्की है, इराक है, ये इसकी नेबरिंग कंट्री है, ठीक है। ये ईरान के बारे में, ठीक है। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.